हाय, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि मार्केट में जो बिग मूव हमें देखने को मिलता है, हमें जो मोमेंटम देखने को मिलता है, उस मोमेंटम को हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उसका इस्तेमाल हम intraday trading में कैसे कर सकते हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। यानी इस वीडियो में हमारा पूरा का पूरा फोकस रहेगा intraday trading के ऊपर। तो अगर आप intraday trading करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सकता है, इसलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो यहाँ पे जो हम मोमेंटम और बिग मूव को फाइंड करेंगे, यानी ब्रेकआउट को जो फाइंड करेंगे, उसके बेसिस पे हम अपने intraday ट्रेड को कैसे प्रॉफिटेबल बना सकते हैं उसके ऊपर हमारा फोकस रहेगा। और यहाँ पे हम दो इंडिकेटर का इस्तेमाल करेंगे, तो कौन-कौन से इंडिकेटर का इस्तेमाल करेंगे और कैसे हम intraday ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं, चलिए इस वीडियो में सीखते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये देख सकते हैं निफ्टी का जुलाई फ्यूचर का चार्ट है और ये आपका फाइव मिनट वाला चार्ट है। तो यहाँ पे टाइम फ्रेम को लेकर लोगों के मन में डाउट होता है, तो intraday में जनरली हम फाइव मिनट, टेन मिनट, फिफ्टीन मिनट वाला टाइम फ्रेम इस्तेमाल करते हैं। तो जो भी टाइम फ्रेम से आप intraday trading कर सकते हैं वो टाइम फ्रेम यहाँ पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। टाइम फ्रेम में कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। और यहाँ पे जो हम intraday trading करने जा रहे हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, कुछ इंडिकेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। कौन-कौन से इंडिकेटर इस्तेमाल कर रहे हैं आप देख सकते हैं स्टडीज में जाके। यहाँ पे आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। हम यहाँ पे वॉल्यूम का इस्तेमाल कर रहे हैं, वी वैप और सुपर ट्रेंड, इन्हीं तीन इंडिकेटर की मदद से हम मोमेंटम फाइंड करेंगे, बड़े मूव को फाइंड करेंगे, ब्रेकआउट को फाइंड करेंगे और उसके बेसिस पे हम अपने intraday ट्रेड को प्रॉफिटेबल बनाएंगे। तो चलिए कैसे करेंगे उसके ऊपर फोकस करते हैं। उससे पहले आपने मार्केट में सुना होगा कि बुलिश मोमेंटम है और बियरिश मोमेंटम है। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा एडवांस लेवल पे ले जाना चाहूँगा। सबसे पहले बुलिश मोमेंटम के बारे में आपने सुन ही रखा होगा, यानी बुलिश मूव के बारे में सुन ही रखा होगा। लेकिन यहाँ पे हम एक और चीज़ करते हैं, यहाँ पे हम एक्सट्रीम बुलिश मूव को भी आइडेंटिफाई करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम बियरिश मूव को फाइंड करेंगे और उसके साथ साथ यहाँ पे हम एक्सट्रीम बियरिश मूव को भी आइडेंटिफाई करेंगे। और इसके अलावा यहाँ पे एक और जोन होता है जो कि आपका होता है साइडवेज।
तो इन सब का क्या काम है, सबसे पहले वो हम समझ लेते हैं। बुलिश मोमेंटम यानी जब आप मार्केट में यानी intraday trading में थोड़ा बहुत रिस्क लेने को तैयार हैं तो आप यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं इस बुलिश मोमेंटम में। लेकिन अगर आप पूरा का पूरा सेफ जाना चाहते हैं, रिस्क लेने को तैयार नहीं है, तो आपको इस बुलिश मोमेंटम में एंट्री नहीं लेना होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। जब आपका एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम आए तो ये काफ़ी सेफ होता है और यहाँ पे जो लोग सेफ जाना चाहते हैं वो यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। ठीक है, सिमिलरली बियरिश मोमेंटम में आप सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। अगर आप थोड़े यहाँ पे रिस्क लेने को तैयार हैं तो यहाँ पे आप सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। बिल्कुल सेफ जाना चाहते हैं तो आप एक्सट्रीम बियरिश मोमेंटम का वेट कीजिए, यहाँ पे आप एंट्री ले सकते हैं, सेफ साइड की तरफ, सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। उसके बाद साइडवेज मूव रहे तो यहाँ पे आपको ट्रेडिंग अवॉइड करना, क्योंकि यहाँ पे ट्रैप में फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो हम इस वीडियो में क्या फाइंड करेंगे, सबसे पहले बुलिश मोमेंटम को फाइंड करेंगे, उसके बाद एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम को फाइंड करेंगे, फिर bearish momentum, extreme bearish momentum, और देखेंगे कि साइडवेज मूव कहाँ पे है जहाँ पे हमें ट्रेडिंग अवॉइड करना है। तो चलिए अल्टीमेटली हम यही सब कुछ फाइंड करते हुए intraday के लिए आपको entry point, target price, stop loss सारा कुछ बताएंगे और कैसे आप अपने intraday ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं इसके ऊपर फोकस करेंगे। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे हमें तीन इंडिकेटर का इस्तेमाल करना, थोड़ा सा मैं इसको एडजस्ट कर लेना चाहूँगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि ये जो तीनों हम इंडिकेटर का इस्तेमाल किए उसका हम यूज कैसे करें। तो सबसे पहले येलो कलर का जो लाइन है ये आपका क्या है, ये आपका वी वैप है। नीचे में आपको वॉल्यूम तो दिख ही रहा होगा, और ये जो आपको ग्रीन और रेड दिख रहा है ये आपका सुपर ट्रेंड, जिसको हम लोग शॉर्ट में एस टी बोलते हैं, और इसके बारे में आप लोग पहले से फैमिलियर होंगे क्योंकि ये पॉपुलर इंडिकेटर है। अब यहाँ पे हमें इसका इस्तेमाल कैसे करना है वो भी आपको यहाँ पे सीखना है। सबसे पहले अगर प्राइस आपका वी वैप और सुपर ट्रेंड दोनों से ऊपर ट्रेड कर रहा है, that means to ये क्या है, ये आपका बुलिश मोमेंटम है। ठीक है, अब एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम क्या होगा, यानी जो लोग थोड़े बहुत रिस्क लेने को तैयार हैं वो यहाँ पे अपना एंट्री ले सकते हैं। ठीक है, उनको यहाँ पे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा क्योंकि आप जितना ज़्यादा रिस्क लोगे उतना ज़्यादा प्रॉफिट भी आपको मिलता हुआ दिखेगा। अब एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम कब आएगा, यहाँ पे देखिए, जब ये आपका सुपर ट्रेंड लाइन यानी सुपर ट्रेंड का ग्रीन लाइन इस येलो लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा। ध्यान रखना है इसका डायरेक्शन नीचे से ऊपर साइड की तरफ होना चाहिए। तब क्या आएगा, जैसे ये ब्रेक कर दिया इसके बाद ये आपका आ गया एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम।
ठीक है, ये चीज क्लियर हो गया। बुलिश मोमेंटम और एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम में क्या डिफरेंस है? अगर प्राइस आपका सुपर ट्रेंड और वीवैप दोनों के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो बुलिश मोमेंटम है, और उसके बाद जब ये ऊपर ट्रेड कर रहा उसके बाद सुपर ट्रेंड वीवैप को क्रॉस करके ऊपर निकलेगा तो यहाँ पे हमारा एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम आ जाएगा। तो अगर आप बिल्कुल सेफ जाना चाहते हैं तो आप इस जगह पे एंट्री कर सकते हैं, यहाँ पे ज़्यादा रिस्क नहीं होगा। तो यहाँ पे जो लोग थोड़े बहुत रिस्क लेने को तैयार है वो कहाँ पे एंट्री करेंगे, वो एंट्री करेंगे लगभग आपका 16,150 के करीब। और जो लोग बिल्कुल सेफ जाना चाहते हैं वो लोग यहाँ पे एंट्री करेंगे लगभग आपका 16,200 के करीब। उसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे कहाँ तक गया, 16,250 के लेवल तक गया। और उसके बाद देखिए ज़्यादा टाइम नहीं लगा है, ये लगभग आपका 1 2 3 4 5 6 यानी अगले 30 मिनट में इसने अपना टारगेट प्राइस हिट कर दिया, क्योंकि यहीं पे एक क्या है हमारे लिए रेजिस्टेंस लेवल है। और प्रीवियस स्विंग हाई की बात करें तो आपका यही लेवल है जहां से मार्केट लास्ट टाइम भी वापस लौटा था, और एक आपका साइकोलॉजिकल लेवल है। और यहाँ पे आने के बाद कैंडल अपना वीकनेस भी दिखाना स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ पे हमें प्रॉफिट बुक करना है। तो जो लोग सेफ जाना चाह रहे हैं उनको कितना प्रॉफिट मिला, उनको यहाँ पे 50 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। और जो लोग थोड़े बहुत रिस्क लिए उनको यहाँ पे कितना प्रॉफिट मिला, उनको यहाँ पे 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। तो यहाँ पे अपने हिसाब से आप ट्रेड ले सकते हैं, आपको प्रॉफिट पे नहीं जाना, क्योंकि कभी-कभी ये ज़्यादा प्रॉफिट के चक्कर में आपको स्टॉप लॉस भी हिट होगा और नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। इसलिए अगर आप सेफ जाना चाहते हैं तो एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम का वेट कीजिए, जहां पे आपका सुपर ट्रेंड वीवैप को क्रॉस करके ऊपर निकलता, उसके बाद आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। चाहे यहाँ पे आपको 50 पॉइंट मिले या 40 पॉइंट, जो भी मिले वो आपको ज़्यादा सेफ मिलेगा और बहुत कम टाइम में मिलेगा। आपको यहाँ पे सिर्फ 30 मिनट वेट करना पड़ा है। इनको देख लिए, अगर आप यहाँ पे भी एंट्री लेते हैं तो लगभग आपका 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 लंबा वेट करना पड़ा है, लगभग आपको 1 से 2 आवर तक का वेट करना पड़ा है। और जितना ज़्यादा टाइम आप मार्केट में दोगे रिस्क उतना ज़्यादा इंक्रीज होता रहेगा। यानी आपने यहाँ पे 30 मिनट में 50 पॉइंट का प्रॉफिट बना लिया, इनको लगभग कितना वेट करना पड़ा, 1 से 2 घंटा वेट करना पड़ा, यानी आपसे लगभग 4 गुना टाइम ज़्यादा वेट करना पड़ा, तब जाके इनको 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। उसके बाद अब यहाँ पे क्या है, प्राइस आपका सुपर ट्रेंड और वीवैप इस दोनों के बीच में ट्रेड कर रहा है। तो इसी को हमने क्या बोला था, यही हमारा होता है साइडवेज मूव, जहां पे आपको क्या करना है, ऐसे सिचुएशन में ट्रेडिंग आपको अवॉइड करना है। तो यहाँ पे आपने क्या सीख लिया, bullish momentum, extreme bullish momentum और साइडवेज मूव। यानी जब भी प्राइस आपका सुपर ट्रेंड और वी वैप इन दोनों के बीच में ट्रेड कर रहा हो, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, साइडवेज मूव है और यहाँ पे आपको ट्रेडिंग अवॉइड करना है, क्योंकि यहाँ पे ट्रेडिंग लेंगे तो ट्रैप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे मैं आपको एक और एग्जांपल बताता हूँ। अब आप यहाँ पे सोच रहे हैं तो वॉल्यूम भी यहाँ पे हमने ऐड किया, वॉल्यूम का इस्तेमाल कब करेंगे, उसी का एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, प्राइस आपका सुपर ट्रेंड और वीवैप दोनों से ऊपर निकल गया, मतलब यहाँ पे कौन सा सेंटिमेंट आ गया, कौन सा मोमेंटम है, बुलिश मोमेंटम शुरुआत हो गया है। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या हुआ, सुपर ट्रेंड वीवैप को क्रॉस करके ऊपर निकला है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, वॉल्यूम पे अगर आप गौर करेंगे तो वॉल्यूम आपका एवरेज वॉल्यूम से भी बहुत कम है, मतलब यहाँ पे वॉल्यूम के तरफ से सपोर्ट नहीं मिल रहा है। यहाँ पे वॉल्यूम हमें मना कर रहा है कि यहाँ पे बाय मत करो, जबकि सुपर ट्रेंड वीवैप हमें बाय करने को बोल रहा है। तो यहाँ पे आपका ये जो बुलिश मोमेंटम है वही कंटिन्यू रहेगा, एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम नहीं आएगा, क्योंकि वॉल्यूम की तरफ से सपोर्ट नहीं मिल रहा है। हमें जो एक और इंडिकेटर इस्तेमाल किए थे वॉल्यूम, उसके तरफ से भी सपोर्ट मिलना चाहिए। प्रीवियस एग्जांपल में आप जाके देख सकते हो, वहाँ पे हमें ज़बरदस्त वॉल्यूम देखने को मिल रहा था, लेकिन यहाँ पे वॉल्यूम देखने को नहीं मिल रहा था। तो हमें वॉल्यूम की तरफ से भी सपोर्ट मिलना चाहिए। यहाँ पे मैं आपको एक और एग्जाम्पल बताता हूँ। अब देखिए यहाँ पे बुलिश मोमेंटम कंटिन्यू था, प्राइस आपका ऑल द वे 16,000 जो कि एक साइकोलॉजिकल लेवल था, रेजिस्टेंस लेवल था, वहाँ तक गया था। और जो भी लोग बुलिश मोमेंटम में रिस्क लेके बाई किए होंगे 950 करीब, उनको 50 पॉइंट का प्रॉफिट दे दिया होगा। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस नीचे गिरना स्टार्ट हुआ और इसके बीच में यानी सुपर ट्रेंड और वीवैप के बीच में ट्रेड कर रहा, मतलब ये क्या है, ये आपका साइडवेज मूव दिखा रहा था कुछ देर के लिए, यानी यहाँ पे आपको ट्रेडिंग अवॉइड करना था। और उसके बाद अल्टीमेटली साइडवेज मूव के बाद ये आपका प्राइस नीचे गिरा है और यहाँ पे क्या हो गया, बियरिश मोमेंटम यहाँ पे स्टार्ट हो गया, यानी ये आपका बियरिश मोमेंटम में आ गया। अब जो लोग थोड़े बहुत रिस्क लेने को तैयार हैं वो क्या कर सकते हैं, वो यहीं पे सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं, यानी लगभग आपका 15,925 पे जो लोग रिस्क लेने को तैयार है वो यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं। लेकिन अगर आप सेफ जाना चाहते हैं तो आपको एक्सट्रीम बियरिश मोमेंटम का वेट करना पड़ेगा। और एक्सट्रीम बियरिश मोमेंटम कब आएगा, जब रेड लाइन वी वैप को क्रॉस करके नीचे आएगा सुपर ट्रेंड का। यहाँ पे आपको डायरेक्शन भी देखना है कि इसका रेड लाइन ऊपर से नीचे आना चाहिए क्रॉस करते हुए, और वैसा ही हुआ, यानी इस पॉइंट के बाद हमारा क्या हो गया, एक्सट्रीम बियरिश मोमेंटम आ गया। जो लोग सेफ जाना चाहते हैं वो लोग एंट्री लेंगे लगभग आपका 15,900 के करीब यहाँ पे सेल करेंगे। तो जो लोग रिस्क लिए उनको 25 पॉइंट का ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा, जो लोग सेफ गए उनको लगभग 15,900 या फिर 875 यानी 25 से 50 पॉइंट का प्रॉफिट उनको कम मिलेगा। और उसके बाद प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट हुआ है। और यहाँ पे एक और चीज़ देखना है, जब ये इसको क्रॉस करके नीचे आया, निगेटिव वॉल्यूम देखिए, निगेटिव वॉल्यूम बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। अगर ये क्रॉस करके ऊपर जाता है तो हमें सेम टाइप का पॉजिटिव वॉल्यूम चाहिए। अगर वॉल्यूम की तरफ से सपोर्ट नहीं मिलता है तो हम इसको एक्सट्रीम बियरिश या फिर बुलिश मोमेंटम नहीं मानेंगे, हमें वॉल्यूम की तरफ से भी सपोर्ट चाहिए। इसलिए यहाँ पे हमने वॉल्यूम को ऐड किया है और यहाँ पे हम तीन इंडिकेटर इस्तेमाल कर रहे हैं। पहले ही बताया था सुपर ट्रेंड, वी वैप और वॉल्यूम, तीनों की तरफ से हमें कंफर्मेशन मिलना चाहिए। एक से भी कंफर्मेशन नहीं मिलता है तो हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। सेफ साइड की तरफ जाने के लिए वॉल्यूम की तरफ से भी सपोर्ट चाहिए और वॉल्यूम भी सपोर्ट किया। उसके बाद प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया और 15,800 जो कि एक साइकोलॉजिकल लेवल है, यहाँ पे आते ही हम क्या कर लेंगे, प्रॉफिट बुक कर लेंगे। और यही लेवल आपका प्रीवियस स्विंग लो भी है। अब यहाँ पे स्टॉप लॉस क्या रखेंगे ये आपको डाउट हो रहा होगा, तो इसके लिए आप चाहो तो सुपर ट्रेंड का जो रेड लाइन है या फिर ग्रीन लाइन है उसके जरिए आप यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल कर सकते हो, या नहीं तो जब ये क्रॉस किया उससे पहले जो भी कैंडल है उसके हाईएस्ट पॉइंट को आप एज अ स्टॉप लॉस के रूप में रख सकते हो। बेहतर यही होगा कि स्टॉप लॉस आप ट्रेल करते चलिए इस रेड लाइन के साथ, या नहीं तो वी वैप भी है, जो भी आपको सही लगता है उसके जरिए आप स्टॉप लॉस कंटिन्यूसली ट्रेल करते हुए जा सकते हैं नीचे साइड की तरफ। तो आपको बस एक ही चीज़ देखना है कि आपको इन दोनों से कंफर्मेशन लेना है, बियरिश मोमेंटम है या फिर एक्सट्रीम बियरिश है या फिर बुलिश है या फिर एक्सट्रीम बुलिश है। और जो भी हमें कंफर्मेशन मिल रहा है वॉल्यूम से भी हमें पूछना है कि भाई ये जो कंफर्मेशन दे रहा सही है नहीं दे है। अगर वॉल्यूम हमें कंफर्म कर रहा है तो वहाँ पे हम बाई साइड या फिर सेल साइड की तरफ जा सकते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ और एग्जांपल देखते हैं, वहाँ से आपको और कॉन्सेप्ट क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल देख रहे हैं। अब यहाँ पे हम आ रहे हैं बैंक निफ्टी जुलाई फ्यूचर के फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में। अब प्रीवियस जो भी एग्जाम्पल मैंने बताया उन सब में हमें कहाँ पे प्रॉफिट मिल रहा था, सेम डे intraday में प्रॉफिट मिल रहा था। आप जाके चेक कर सकते हो, सारा का सारा आपको intraday में प्रॉफिट बना के दिया है और यहाँ पे भी हमें intraday में ही प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। अब देख सकते हैं प्राइस आपका लगभग सुपर ट्रेंड और वी वैप को क्रॉस करके कब ऊपर निकला, लगभग आपका 1245 के करीब ये आपका ऊपर निकल गया, यानी 1245 के बाद इसमें बुलिश मोमेंटम की शुरुआत हो गई है। उसके बाद हमें क्या वेट करना, हमें एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम का वेट करना, वहां पे आप सेफ साइड की तरफ एंट्री ले सकते हो। वो कब आएगा, जब आपका सुपर ट्रेंड वीवैप को क्रॉस करके ऊपर निकलेगा। और यहाँ पे देखिए सुपर ट्रेंड वीवैप को क्रॉस करके ऊपर निकला है। और मैंने क्या बोला था, यहाँ पे हमें वॉल्यूम के तरफ से भी सपोर्ट मिलना चाहिए, वॉल्यूम एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा होना चाहिए। और देखिए जैसे ही क्रॉस करके ऊपर निकला यहाँ पे वॉल्यूम भी अच्छा खासा है और फॉलोअप वॉल्यूम भी हमें ज़्यादा देखने को मिल रहा है in comparison to previous volume की बात करें उससे ज़्यादा हमें फॉलोअप वॉल्यूम भी देखने को मिल रहा है। उसके बाद प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ निकला है, मतलब क्या करेंगे हम यहीं पे एंट्री लेंगे बाई साइड की तरफ, क्योंकि ये आपका एक्सट्रीम बुलिश फ़ेज़ है, एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम है, जहां पे हमें बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिला। और कब देखने को मिला, लगभग आपका 215 के करीब ये हमें बिग ब्रेकआउट मूव दिखाया। और उसके बाद ऑल द वे कहां तक प्राइस गया, यहां से लगभग आपका 35,470 के लेवल से ऑल द वे आपका 35,600 के करीब गया, यानी लगभग आपका 130 पॉइंट का पॉजिटिव मूव दिखाया। और आपका 35,600 ये आपका एक रेजिस्टेंस लेवल भी था, उस टारगेट प्राइस के लिए यहाँ पे आप आसानी से जा सकते थे, यानी 130 पॉइंट का प्रॉफिट दिखाया। और यहाँ पे देख सकते हैं कैंडल में हमें वीकनेस देखने को मिल रहा है, ऊपर में टेल देखने को मिल रहा है, इसके बेसिस पे यहाँ पे हम एग्जिट कर सकते हैं, निकल सकते हैं। और प्रीवियस अगर हम स्विंग हाई की बात करें तो यही लेवल पे आपका रेसिस्टेंस लेवल भी देखने को मिल रहा था, तो यहाँ पे हमें प्रॉफिट बुक कर लेना। और यहाँ पे अगर हम स्टॉप लॉस की बात करें तो ये लेवल हमारा एसएल के रूप में काम कर सकता है, या नहीं तो जैसा कि मैंने आपको बताया था सुपर ट्रेंड का ये जो लाइन है इसको आप स्टॉप लॉस के जरिए ट्रेल करते हुए आगे चल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक और एग्जांपल दिखा देता हूँ स्टॉक्स में। H D F C bank का यहाँ पे हम 5 मिनट वाला ही चार्ट लिए हैं और इसके जरिए आप स्टॉक्स में भी यहाँ पे intraday trading कर सकते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के अलावा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये आपका बुलिश मोमेंटम पहले से कंटिन्यू आ रहा है, हमें एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम फाइंड करना है। और एक्सट्रीम बुलिश मोमेंटम कब आया, लगभग 1 बजे करीब आया, यानी इस पर्टिकुलर लेवल करीब यहाँ पे हम एंट्री लेंगे जो कि आपका है 1387 के करीब। और यहाँ से प्राइस आपका इंस्टेंट विद इन कुछ मिनटों में ऑल द वे प्राइस आपका कहाँ तक गया है, लगभग आपका 1400 के लेवल तक गया है, यानी यहाँ से लगभग आपका 1% का अपसाइड मूव दिखाया और 1% का भी अपसाइड मूव कम नहीं होता। और आपको कुछ मिनटों में 1% का अपसाइड मूव मिल जाए तो वो बहुत बड़ा माना जाता है। उसके बाद प्राइस आपका अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखाया। तो इस तरीके से आप चाहो तो इसके जरिए आप स्टॉक्स में भी ट्रेडिंग कर सकते हो, या नहीं तो आप चाहो तो यहाँ पर प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हो। सिर्फ 15 से 20 मिनट में ही आप चाहो तो प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हो। 10 पॉइंट का प्रॉफिट आप यहाँ पे भी लेके निकल सकते हो। तो यहाँ पे आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस होगा, क्विक प्रॉफिट मिलेगा, ज़्यादा देर आपको वेट करना नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से आप ये सारा इंडिकेटर के जरिए आप मोमेंटम फाइंड कर सकते हो। बुलिश मोमेंटम है, एक्सट्रीम बुलिश है, बियरिश है या फिर एक्सट्रीम बियरिश है, और कब साइडवेज मूव आ रहा है, कब हमें ट्रेडिंग नहीं करना, ये सब आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको ये सारा कुछ अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये सारा कुछ अच्छा लगा है प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।